तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि Xiaomi Redmi Note 9 series में ऑलरेडी लॉन्च कर चुका है दो phones, Redmi Note 9 Pro और Redmi Note 9 Pro Max। लेकिन इंडिया में अभी तक हमें Redmi Note 9 देखने को नहीं मिला है। लेकिन दोस्तों Redmi Note 9 आज ग्लोबली मार्केट में लॉन्च हो चुका है और हमें कुछ डिफरेंसेस देखने को मिल रहे हैं Redmi Note 9 Pro से। वैसे आपको बता दें कि Xiaomi ने आज ग्लोबली तीन नए प्रोडक्ट को लॉन्च किया है, Redmi Note 9, Redmi Note 9 Pro और Mi Note 10 Lite। अब दोस्तों जो इंडिया में Redmi Note 9 Pro Max था वही globally Redmi Note 9 Pro के नाम से लॉन्च हुआ है, लेकिन जो Redmi Note 9 है वो अलग फ़ोन है बिल्कुल, जो कि अभी तक इंडिया में लॉन्च नहीं हुआ है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करते हैं Redmi Note 9 के बारे में कि कैसा है ये फ़ोन, क्या-क्या फीचर्स हमको देखने को मिलते हैं और ये Redmi Note 9 Pro से कैसे अलग है, क्योंकि यह फ़ोन बहुत ही जल्द आपको इंडिया में भी देखने को मिलने वाला है। तो चलिए अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। अब दोस्तों यहाँ पर जो प्राइस की बात है वो हम लास्ट में करेंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि जो ग्लोबल प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा होता है Xiaomi का। यहाँ पर हमने Redmi Note 9 Pro का प्राइस भी देखा, वो भी काफ़ी ज़्यादा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले डिज़ाइन से। तो ये आप देख सकते हैं डिज़ाइन जो कि आपको देखने को मिलता है Redmi Note 9 Pro का, और ये डिज़ाइन आपको देखने को मिल रहा है Redmi Note 9 का। अब यहाँ पर ये दोनों ही फ़ोन्स का जो डिज़ाइन है वो लगभग सेम देखने को मिल रहा है, सिर्फ एक डिफरेंस हमको यहाँ पे देखने को मिलेगा और वो है रियर साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर। जी हाँ, Redmi Note 9 में आपको रियर साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है, जबकि Redmi Note 9 Pro में ये आपको फिंगरप्रिंट सेंसर साइड माउंटेड देखने को मिलता है। इसके अलावा अगर हम बात कर रहे हैं कैमरा शेप की या फिर रियर डिज़ाइन की, तो वो बिल्कुल आपको वैसा ही देखने को मिलेगा जैसा कि हमने Redmi Note 9 Pro में देखा था। बात करते हैं दोस्तों फ्रंट साइड से, तो यहाँ पर भी आपको एक डिफरेंस देखने को मिलेगा और वो है पंच होल डिस्प्ले का। Redmi Note 9 Pro में हमें ये जो पंच होल देखने को मिला था ये मिला था बिल्कुल सेंटर में, जबकि Redmi Note 9 में ये दिया गया है बिल्कुल कॉर्नर साइड में। तो यही डिफरेंस हमको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करता हूँ स्क्रीन साइज़ की, तो वहाँ पे भी डिफरेंस है। 6.53 इंचेस का स्क्रीन साइज़ हमको देखने को मिलता है Redmi Note 9 में, जबकि 9 Pro में ये दिया गया है 6.67 इंचेस का। तो थोड़ा सा हैंडी ज़रूर है Redmi Note 9 अगर हम कंपेयर कर रहे हैं Redmi Note 9 Pro से। दोस्तों अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे कैमरा सेटअप की, तो बिल्कुल सेम कैमरा सेटअप आपको Redmi Note 9 में भी देखने को मिलने वाला है। जी हाँ, 48 मेगापिक्सल का primary sensor Redmi Note 9 Pro में भी हमने यही सेंसर देखा है। 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल सेंसर है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है और 2 मेगापिक्सल का ही माइक्रो सेंसर हमको देखने को मिल रहा है। लेकिन अगर मैं बात करता हूं दोस्तों फ्रंट साइड की, तो यहाँ पर 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा आपको देखने को मिल रहा है Redmi Note 9 में, जबकि दोस्तों Redmi Note 9 Pro में जो फ्रंट कैमरा है वो हमें 16 मेगापिक्सल का देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर भी हमें एक माइनर सा डिफरेंस देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये थी डिज़ाइन, डिस्प्ले और कैमरा की बात। अब अगर हम बात करते हैं परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर हमें एक मेजर डिफरेंस देखने को मिलने वाला है इन दोनों ही फोन्स में, क्योंकि Redmi Note 9 Pro आता है Snapdragon 720G chipset के साथ में, जो कि हम जानते हैं काफ़ी अच्छा चिपसेट है। और वहीं पर अगर हम बात कर रहे हैं Redmi Note 9 की, तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है MediaTek का Helio G85 chipset. अब ये फर्स्ट फ़ोन है जो कि आपको इस चिपसेट के साथ में देखने को मिल रहा है। यहाँ पर हमें जो बेंचमार्क स्कोर देखने को मिलते हैं वो लगभग दो लाख एक हज़ार है, तो काफ़ी अच्छा चिपसेट मुझे ये देखने को मिला है। लेकिन अगर हम इसे कंपेयर कर रहे हैं स्नैपड्रैगन 720G से तो ये काफ़ी पीछे है उनके comparison में। इनफैक्ट मीडियाटेक के हीलियो जी एटी को आप कंपेयर कर सकते हैं जी सेवेंटी से, जी एटी से या फिर स्नैपड्रैगन में सिक्स सिक्सटी फाइव से, लेकिन इससे ऊपर comparison नहीं बनता है। तो स्नैपड्रैगन का 720G काफ़ी बेटर है अगर मैं कंपेयर कर रहा हूँ मीडियाटेक के हीलियो g85 से। और दोस्तों अगर हम बात करते हैं यहाँ पे बैटरी और चार्जिंग स्पीड की, तो वो बिल्कुल हमको सेम देखने को मिले हैं। जी हाँ, पाँच हज़ार बीस एम एच का बैटरी है जो कि सपोर्ट करता है 18 वॉट का फास्ट चार्जिंग। तो ये सारी चीज़ें हमें बिल्कुल सेम देखने को मिल रही हैं। अब दोस्तों यहाँ पर जो हमें मेजर डिफरेंस देखने को मिलता है इन दोनों ही फ़ोन्स में वो है प्रोसेसर को लेकर। जी हाँ, क्योंकि जो बाकी सारी चीज़ें हैं वो लगभग आप सेम कह सकते हैं, कुछ माइनर से डिफरेंस आपको देखने को मिल रहे हैं, लेकिन कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं है अगर हम प्रोसेसर को छोड़ देते हैं। अब अगर हम बात करते हैं दोस्तों प्राइसिंग की, तो इंडिया में redmi note 9 Pro अब स्टार्ट होता है four G B RAM sixty four G B वाला लगभग चौदह हज़ार रुपये की प्राइसिंग से। वहीं पे अगर मैं बात करता हूँ redmi note 9 की, तो हालांकि इसका जो ग्लोबल प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा है, तीन जी बी रैम के साथ में चौंसठ जी बी स्टोरेज है वो लगभग पंद्रह हज़ार रुपये का लॉन्च हुआ है। लेकिन अगर इंडिया में तीन जी बी रैम वेरिएंट वाला अगर ऑप्शन आता है तो मुझे लगता है कि वो लगभग दस हज़ार रुपये से स्टार्ट होना चाहिए। बाकी आप बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि क्या प्राइस होने वाला है redmi note 9 का इंडिया में। तो ये था दोस्तों एक क्विक comparison दोनों ही फ़ोन्स के बीच में। अब दोस्तों मुझे ये लगता है कि अगर आपका बजट लगभग दस हज़ार रुपये है तो आप redmi note 9 को प्रेफर कर सकते हैं, लेकिन अगर आपका बजट तेरह चौदह हज़ार रुपये तक जाता है तो redmi note 9 Pro उससे कहीं ज़्यादा बेहतर है। यही थे मेरे ओपिनियन, बाकी आप बताइएगा कि आपका क्या कहना है, नीचे कमेंट सेक्शन में आप हमें बता सकते हैं। चलिए आज की वीडियो में इतना ही था, उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे और वीडियोस देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपके पास कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगले ऐसे ही किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहे।